Hello students, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कोऑर्डिनेट की बहुत ही बेहतरीन ट्रिक। इस ट्रिक से हम लोग किसी भी triangle या किसी भी क्वाड्रिलेटरल का एरिया बहुत आसानी से निकाल सकते हैं अगर हमें उनके वर्टेक्स दिए हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को फटाफट शेयर कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं और सीधे सीधे सवाल के थ्रू ही मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे किसी भी सवाल में triangle हो या क्वाड्रिलेटरल हो, कोऑर्डिनेट में अगर हमको वर्टेक्स दिया हुआ है तो कैसे हम लोग एरिया निकालते हैं। जैसे ये देखिए स्क्रीन पे एक सवाल दिख रहा है कि बिंदुओं 1, -1, -4, 6 और -3, -5 द्वारा निर्मित त्रिभुज का क्षेत्रफल आपको निकालना है। तो देखो मैं आपको जो ट्रिक सिखा रहा हूं आप सीख लो। इसका जो कॉन्सेप्ट है, कोई भी जो ट्रिक होती है मैथमेटिक्स में, जो भी हम लोग ट्रिक बनाते हैं वो किसी ना किसी कॉन्सेप्ट से निकल कर आती है। अभी जो हम लोगों ने पीछे कई सारे सेशन में जो भी हम लोगों ने सेशन लिए उसमें मैंने हर ट्रिक के पीछे कॉन्सेप्ट भी आपको एक्सप्लेन किया है। इसमें भी है कॉन्सेप्ट है, लेकिन अगर हम लोग कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करने जाएंगे तो समय बहुत ज़्यादा लगेगा। तो आज की इस वीडियो में हम लोग सिर्फ और सिर्फ ट्रिक की बात करेंगे और सीधे सवाल को कैसे सॉल्व करते हैं इस टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। तो जैसे अगर हमें किसी भी triangle का एरिया निकालना है जिसके तीन वर्टेक्स दिए हुए हैं, तो सबसे पहला स्टेप क्या है कि किसी भी एक पॉइंट को आपको पकड़ना है। क्या करना है, किसी भी एक पॉइंट को पकड़ सकते हो, वो कोई भी पॉइंट हो सकता है। किसी भी एक पॉइंट को पकड़ो और बाकी दोनों में से घटा दो। क्या करोगे, एक को पकड़ के बाकी दोनों में से घटा दोगे। जैसे ये 1, -1 है तो मैंने क्या किया कि इस पॉइंट को पकड़ा और दोनों से घटा दिया। अब x में x घटाना है और y में y घटाना है, तो जैसे यहाँ पे -4 में से अगर 1 घटाएंगे तो कितना हो जाएगा -5, और अगर 6 में से -1 घटाएंगे तो माइनस माइनस मिलके क्या हो जाएगा प्लस, 6 और 1 कितना हो जाएगा 7 हो जाएगा। ठीक, इसी तरीके से अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं, अगर 1 और -1 को इसमें से घटाएंगे तो -3 में से 1 घटाएंगे कितना हो जाएगा माइनस का 4 हो जाएगा। -5 में से -1 घटाएंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ पे कितना आ जाएगा 4 आ जाएगा। आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो कि भाई 1 है तो 1 घटेगा और -1 है तो 1 क्या हो जाएगा जुड़ जाएगा। यहाँ 1 घटा तो -5 हो गया, 1 जुड़ गया तो कितना हो गया 7 हो गया, 1 घटा तो -4 हो गया, 1 जुड़ गया तो कितना हो गया माइनस का 4 हो गया यहाँ पे। ठीक, अब ध्यान से समझना हमको क्या करना है, हमको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, इसका गुणा इधर करना है, इसका गुणा इधर करना है और दोनों का अंतर ले लेना है। 5 चौको 20 प्लस का 20 आ गया, 7 चौक 28 माइनस का आ गया, और दोनों का अंतर लेना है, दोनों का क्या लेना है अंतर लेना है, तो माइनस और 28 बटे में क्या करना है आधा। जो भी हमारे triangle के एरिया के फॉर्मूले होते हैं सभी में स्टार्ट में 1/2 होता है जो आपने सीख रखा है, तो ये बाई 2 वहीं से आता है आपका। ठीक है, अगर इसको देखेंगे तो माइनस माइनस प्लस 48/2 और उत्तर कितना आ जाएगा 24।
बोलो बात क्लियर हो गई। मैंने बोला था ये पॉइंट घटाने से हमारा उत्तर 24 आया है। चलिए देख लेते हैं कि अगर इसी जगह पर मैं कोई दूसरा पॉइंट घटाता हूं तो भी क्या उत्तर हमारा 24 आता है। कोई भी एक पॉइंट को पकड़ना है, बाकी दोनों से घटाना है। अब मैंने कहा यहाँ पे -3 है, -5 है, तो 3 घटाओगे मतलब माइनस माइनस प्लस 3 जोड़ दिया, माइनस माइनस 5, 5 जोड़ दिया। तो हमको क्या करना है, 3 और 5 जोड़ना है, 3 एक्स में जोड़ना है, 3 जोड़ दिया कितना हो जाएगा 4। बाकी दो कोऑर्डिनेट, ये तो आपका 0 0 हो जाएगा ना, अगर इसमें 3 0 जोड़ोगे तो 0 हो जाएगा, इसमें 5 जोड़ोगे तो 0 हो जाएगा। तो जो 0 0 हो जाता है उसको भूल जाते हैं। जैसे इसमें जब 1 घटाया था और 1 जोड़ा था तो ये 0 0 हो गया था, इसको छोड़ दिया था, बाकी दो पॉइंट को लिया था। इसी तरीके से यहाँ पे भी अगर 3 और 5 को जोड़ा है तो ये 0 0 हो गया, इसको छोड़ दो, बाकी दोनों को हमको पकड़ना है। तो 3 जोड़ा 1 आ गया और 5 जोड़ा तो कितना आ गया 4 आ गया, सॉरी 3 जोड़ा तो 4 आ गया और 5 जोड़ा तो भी हमारा कितना आ गया 4। यहाँ पर अगर 3 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा माइनस का 1, 5 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा 11 आ जाएगा। फिर से वही क्रॉस मल्टीप्लाई करना और अंतर लेना है, 11 चौक 44 माइनस माइनस 4 आ जाएगा और बटे में क्या हो जाएगा 2। 44 प्लस 4 कितना हो गया 48, 48 बटे 2 करोगे तो कितना आ जाएगा 24। देखो इसका भी उत्तर क्या आ रहा है, सेम ही आ रहा है। तो हमारे आंसर पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा और हम बहुत जल्दी से उत्तर निकाल सकते हैं। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं फटाक से। कह रहा -10 -4 -8 -1 -3 -5। हमको क्या करना है, इससे एरिया निकालना है। कोई भी एक पॉइंट पकड़ लो, उसको बाकी सब में घटाना है। प्लस रहेगा तो घटाना है, माइनस है तो जोड़ देना है। जैसे मैंने बोला इस पॉइंट को खत्म करना है, 3 जोड़ा 0, 5 जोड़ा 0। अब जो 0 0 हो जाता है उसको नहीं लेते, बाकी दोनों को लेते हैं। तो अगर यहां पर 3 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस का 7 आ जाएगा। अगर 5 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा। यहां पर अगर 3 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस का 5 आ जाएगा। और अगर यहां पर 5 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा। क्लियर। अब देखो ये कितना हो जाएगा, 7 चौक 28, लेकिन माइनस का माइनस 5 एकन 5, माइनस का 5 आ जाएगा। 28 में अब देखो ये माइनस का है, ये प्लस का है, तो दोनों क्या हो जाएंगे, घट जाएंगे। 28 में से 5 गया कितना आ जाएगा, माइनस का 23, और बटे में क्या करना है 2। उत्तर कितना आ जाएगा, 11.5 माइनस में। लेकिन आपको भी मालूम है कभी भी हम जब लेंथ निकालते हैं या एरिया निकालते हैं, अगर एरिया या लेंथ निकालने के अंत में अगर हमें ऋण चिन्ह मिलता है तो उसको हम क्या कर देते हैं, इग्नोर कर देते हैं। इसको इग्नोर कर दो या यहाँ पे मॉड लगा दो। मॉड का मतलब क्या होता है, धनात्मक वैल्यू। यहाँ पे मॉड लगा दो, यहाँ पे मॉड लगा लो, तो उत्तर कितना मिल जाएगा, 11.5 स्क्वायर यूनिट। इसका उत्तर क्या सही हो जाएगा, 11.5। क्लियर। एक और सवाल करते हैं। देखो इस तरीके का सवाल आता है। वैसे ये सवाल आपके जब आप पढ़ते होगे हाई स्कूल या इंटर में तभी भी ये सवाल आपको मिला होगा इस तरीके का।
कि बताओ कि ये जो है 3 पॉइंट से बनने वाले triangle का एरिया हमारे t पर निर्भर नहीं करता है। सवाल ऐसा आता है एग्जाम में, और यहाँ पे इसका सीधे सीधे एरिया पूछा जा सकता है। तो इसको करने के लिए दो तरीके से कर सकते हैं, जैसा एक अभी हम लोग पीछे डिस्कस कर चुके हैं, एक और भी तरीका बताएंगे। पहले जैसे पीछे डिस्कस किया वैसे ही करना। किसी भी एक पॉइंट को हमको हटाना है, तो मैंने बोला इसको हटाना है तो x में से t घटाना है और y में से t - 2 घटाना है। तो चलो यहाँ से x में से t घटाएंगे तो ये खत्म हो जाएगा, कितना मिलेगा 2। Y में से हमको t - 2 घटाना है, तो अगर मैं t + 2 में से अगर t - 2 घटाऊंगा तो क्या हो जाएगा, ये बाहर माइनस का आ जाएगा, ये माइनस माइनस प्लस का आ जाएगा, t से t cut जाएगा, 2 दूना कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पे मैंने 4 लिख दिया। इसी तरीके से अगर मैं इसमें घटाऊं तो t + 3 में से अगर t घटाऊंगा तो कितना मिल जाएगा, 3 मिल जाएगा। और t में से t - 2 घटाऊंगा तो माइनस माइनस प्लस का 2 मिल जाएगा, t से t cut जाएगा, माइनस माइनस प्लस का 2 मिल जाएगा। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया इधर और इधर, 4 3 12, 2 दूना 4, तो बड़े वाले में से छोटे वाले को घटा दो। भाई हमें वैल्यू किस में लेनी है, प्लस में लेनी है, तो 4 3 12 और 2 दूना 4, 12 में से 4 घटा दिया और बटे में क्या कर दिया 2, ये कितना आ जाएगा 8/2। 8/2 का मतलब कितना हो गया, 4 स्क्वायर यूनिट। उत्तर हमारा क्या आ जाएगा, 4 स्क्वायर यूनिट। टी पे तो हमारा निर्भर ही नहीं करेगा, टी पे हमारा निर्भर नहीं करेगा। लेकिन अगर एग्जाम में इस तरीके का सवाल आता भी है, अगर टी पर निर्भर भी करता है, तो हमें क्या करना है कि हम क्या करते हैं, सवाल को आसान करने के लिए यहाँ पे टी की कोई वैल्यू ले लेते हैं। इस तरीके से वैल्यू लेते हैं कि हमारा ऑप्शन अलग अलग बन जाए और हमारे सवाल में भी कोऑर्डिनेट बन जाए। जैसे अगर मैं टी का मान चाहूँ तो 0 लूँ, 0 लेने पे ये 0 हो जाएगा, ये भी 0 हो जाएगा, ये भी 0 हो जाएगा, कोई फायदा नहीं है। टी का मान 1 लेते हैं, अगर टी का मान 1 लेते हैं तो ये वाला ऑप्शन और ये वाला ऑप्शन सेम हो जाएगा, फिर से कोई फायदा नहीं मिलेगा। टी का मान 2 लेते हैं, अगर टी का मान 2 लेंगे तो ये 8 हो जाएगा, ये 10 हो जाएगा, ये 20 हो जाएगा, ये 4 हो जाएगा, सारे अलग अलग हैं। तो टी का मान 2 ले लें और फिर सवाल को क्या करते हैं, सॉल्व कर लेते हैं। जो भी उत्तर है वो मैच कर जाएगा आपका, मतलब सवाल में भी टी रख दिया, उत्तर में भी टी रख दिया। ये भी कॉन्सेप्ट कौन सा हो गया, वैल्यू पुटिंग का एडवांस वर्जन। ठीक है, जैसे हम लोगों ने triangle का एरिया निकाला है उसी तरीके से हम लोग क्वाड्रिलेटरल का भी एरिया निकाल सकते हैं। क्वाड्रिलेटरल में, triangle में हम लोग क्या कर रहे हैं कि जैसे हमारे 3 कोऑर्डिनेट्स हैं, 1 2 3, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, किसी एक कोऑर्डिनेट को 0, 0 कर दे रहे हैं और बाकी दो कोऑर्डिनेट हमारे बच जा रहे हैं। इसी तरीके से हमको क्या करना है कि जैसे मान लो हमारा क्वाड्रिलेटरल है, चतुर्भुज है, इस तरीके से हमारा चतुर्भुज है, तो यहाँ पे भी अगर हम एक को 0, 0 कर दें तो हमारे पास में कितने कोऑर्डिनेट बचेंगे, 3 कोऑर्डिनेट बचेंगे। अब देखो अगर हमें इसका चतुर्भुज का एरिया निकालना है तो हमें क्या करना है, हमको ये जो डायगोनल है, जो विकर्ण है, इसको मिला देना है। एक triangle आपका इधर बन जाएगा, एक triangle आपका इधर बन जाएगा।
दो triangle का एरिया निकाल लेना, सवाल आपका क्या हो जाएगा आसान। भाई इसमें भी एक 0 0 हो जाएगा और एक ये दो पॉइंट हो जाएंगे, इस वाले triangle में भी एक 0 0 हो जाएगा और दो ये पॉइंट हो जाएंगे। तो दो triangle में कन्वर्ट करके फटाक से हमारा एरिया आ जाएगा, क्योंकि triangle का एरिया हमको ऑलरेडी निकालने आता है जल्दी से। ठीक है, तो चलिए जैसे इस सवाल को है हमको सॉल्व करना है, बस आपको याद रखना है कि डायगोनल के दो पॉइंट्स को आपको पकड़ना है, ए और सी या बी और डी। जीरो चाहे तो आप ए को भी कर सकते हो, सी को भी कर सकते हो, बी को भी कर सकते हो, डी को भी कर सकते हो, लेकिन डायगोनल हमेशा आपको पकड़ के रखना है। जैसे ये हमारा डायगोनल हो गया, ये हमारा डायगोनल हो गया। अब अगर हम ए को जीरो करते हैं तो सी को हमको दो बार लिखना पड़ेगा, ये ध्यान देना है, क्योंकि ए सी डी भी आएगा और ए बी सी भी आएगा, तो सी क्या है दो बार आएगा। अब जैसे मुझे यहाँ पे पकड़ना है तो मैंने देखा यहाँ पे माइनस और यहाँ पे माइनस है, ये मेरे को सबसे आसान लगता है 0 0 करना। मैं क्या करूंगा, 5 जोड़ूंगा तो भी 0 हो जाएगा और 4 यहाँ पर जोड़ूंगा तो ये 0 हो जाएगा। तो मैं सब में यही करता हूँ। अब मैंने डी को 0 किया है तो डी के साथ कौन सा है बी, बी को हमको दो बार लिखना है, बस ये याद रखना है। अब अगर मैं यहाँ पर 5 जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। अगर 4 यहाँ पर जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। ठीक, इसमें अगर 5 जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा। इसमें अगर मैं 4 जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा। ये हमारा ए हो गया, ये हमारा बी हो गया। बी को हमको दो जगह पे लिखना है। अगर मैं सी की बात करता हूं, अगर 5 जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा। 4 जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा, -2 हो जाएगा। और फिर से जो बी यहां पर लिखा है उसको यहां पर भी लिख देना है। अब ये एक triangle का एरिया, एक ये triangle का एरिया, और दोनों को क्या कर देना है, जोड़ देना। 8 दूनी 16, 10 छंग 60, 60 माइनस का 16 बटे 2। भाई इसका भी एरिया पॉजिटिव में ही निकालना है, इसका भी एरिया 12 अट्ठे 96 और 10 दूना 20, 96 माइनस 20 माइनस का बटे 2। ये देखो प्लस में हो जाएगा, सबको एक साथ जोड़ दो भाई, एलसीएम हमारा क्या है, 2 है तो नीचे 2 आ जाएगा। अब देखो अगर हम सबको जोड़ेंगे तो 96 में से 16 घटेगा 80 आ जाएगा, और 60 और 20 जोड़ के कितना हो जाएगा, 80 हो जाएगा। 80 और 80 मिलके कितना हो जाएगा, 160 हो जाएगा। भाई जोड़ सकते हो ना, कोई बहुत बड़ा कैलकुलेशन तो नहीं, हमने मन में कर दिया है, आप थोड़ा सा जोड़ लेना। ठीक है, 160 में 2 का भाग दे देंगे, उत्तर कितना आ जाएगा, 80 आ जाएगा। बोलो बात समझ में आ गई। तो इसी तरीके से चाहे कोई भी हमारा triangle हो, चाहे कोई भी हमारा क्वाड्रिलेटरल हो, किसी भी triangle का एरिया निकाल सकते हैं, किसी भी क्वाड्रिलेटरल का एरिया निकाल सकते हैं, या अगर इससे बड़ी आकृति है तो भी हम निकाल सकते हैं। आपको क्या करना है कि आकृति बना के उसको triangles में ब्रेक कर लेना है, एक कोऑर्डिनेट को 0 0 कर देना है और बाकी एरिया जैसे निकाला क्रॉस मल्टीप्लाई, 2 पॉइंट बचेंगे, 2 का क्रॉस मल्टीप्लाई करके आपका एरिया निकल आएगा। उम्मीद है कि ये आपको कॉन्सेप्ट और ट्रिक समझ में आ गया होगा। और जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं भाई, सभी लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और जो भी साथी हैं आपके साथ अगर वो तैयारी करते हैं तो उन सभी को एक बार बोलना कि my pathshala defence channel पे जो भी क्लासेस चल रही हैं एक बार आप उनको देख लो, फिर आप डिसाइड करो कि आपको यहाँ पे कंटिन्यू करना है कि नहीं करना है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।